तो guys Indian navy double A S S R के लिए परीक्षा पर ऑनलाइन टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी गई है और आप जाके परचेज़ कर सकते हो। अगर आप अपने चैनल कोड यूज़ करते हो जो कि ये दिया है INDIANV40, तो आपको 40% का डिस्काउंट मिल जाएगा और ये केवल पहले 100 यूजर्स के लिए, तो जाओ जल्दी से परचेज करो। लिंक मैं आपको और ये कोड मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा। तो hello guys, welcome back again. कैसे आप सब? Physics वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है आपके एग्जाम के लिए। लगभग 70 से 80% क्वेश्चन आपके एग्जाम में Physics से आते हैं। जिसने एग्जाम दिया होगा उसको पता होगा। और न्यूमेरिकल्स काफ़ी सारे आते हैं, तो वो भी मैं आपको कराऊंगा। उससे पहले जो आपके थ्योरी बेस्ड ऑब्जेक्टिव बनते हैं वो सारे मैं आपको कंप्लीट करना चाहता हूँ। इतने न्यूमेरिक इतने आपको एम सी क्यूज़ कंप्लीट करना चाहता हूँ कि कोई भी जो एम सी क्यूज़ है आपके एग्जाम में बाहर से ना आए, सारे कराऊंगा। और टॉप 500 क्वेश्चन की जनरल साइंस की सीरीज चली रही है, ऊपर आई बटन पर मैं प्ले लिस्ट डाल दूँगा, आप में से कोई भी अगर न्यू है नहीं देखा तो देख लेना। और इसके नेक्स्ट पार्ट्स भी आएंगे, वो भी आपको ऊपर आई बटन पे मिल जाएंगे। अगर आप इस वीडियो के अपलोडिंग टाइम के कुछ दिन बाद देख रहे हैं तो ऊपर आई बटन पे फिर नीचे डिस्क्रिप्शन पे चेक करना, इसके नेक्स्ट पार्ट्स की लिंक मिल जाएगी। ये वीडियोस बनाने में यार थोड़ी सी मेहनत लगती है, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन का सिर्फ सीधा आंसर मैं नहीं बताऊंगा, उस क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा, आंसर से रिलेटेड जो भी फैक्ट्स होंगे वो मैं आपको बताऊंगा। जो ऑप्शन है इनसे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन बन रहा है तो वो भी हम आपको क्लियर करेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ ये रहने वाली हैं, तो सपोर्ट करना, थोड़ा सा लाइक कर देना वीडियो को, चैनल पर अगर आप न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, ऐसी वीडियोज़ के लिए नोटिफिकेशन ऑन कर देना और TELEGRAM ग्रुप ज्वाइन कर लेना। नोटिफिकेशन यूट्यूब नहीं भेजता है, बहुत हरकतें करता है, तो TELEGRAM ग्रुप ज्वाइन कर लो, वहाँ पे मैं आपको नोटिफिकेशन दे दूंगा। और शेयर कर देना भाई प्लीज़, ये वीडियोज़ शेयर करो ताकि ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। Physics है, पहला क्वेश्चन है, निम्न में से मूल मात्रक कौन सा है। देखो यहाँ पे जो भी ये लिखे ये मूल मात्रक नहीं है, आप अगर जानते होगे थोड़ा सा भी तो ये सारी मूल राशियाँ लिखी हैं, लेकिन क्वेश्चन ऐसा है और ओरिजिनल है, कोई मिसटाइपिंग नहीं है, ठीक है। ये क्वेश्चन है तो मूल मात्रक कौन सा पूछा जा रहा है, तो कुल मिला के इनमें से इनका जो मात्रक है वो आपको बताना है कि इन राशियों में से जिसका किसका मात्रक मूल मात्रक होता है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे चार ऑप्शन है। जो आपका मूल मात्रक होता है वो आपका द्रव्यमान का मात्रक होता है किलोग्राम, ठीक है, किलोग्राम आपका मूल मात्रक होता है, बाकी ये आपके मूल मात्रक नहीं होते हैं। थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ मूल राशियाँ व्युत्पन्न राशियाँ क्या होती हैं। मूल मात्रक व्युत्पन्न राशियाँ व्युत्पन्न मात्रक क्या होते हैं। देखो मूल राशियाँ मैं आपको समझाने बैठूँ तो नहीं समझाऊंगा, मैं सिर्फ आपको बता देता हूँ मूल राशियाँ कौन-कौन सी होती हैं। लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप और और भी होती हैं, लेकिन ये चार मेन होती हैं मूल राशियाँ। व्युत्पन्न राशियाँ वे राशियाँ होती हैं, देखो क्षेत्रफल, आयतन, बल, चाल, ये सब आपकी व्युत्पन्न राशियाँ होती हैं, ये आपकी मूल राशियों की सहायता से बनाई जाती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो मूल मात्रक होते हैं वो मूल राशियों के मात्रक मूल मात्रक कहलाते हैं, ठीक है, और जो व्युत्पन्न मात्रक होते हैं वो व्युत्पन्न राशियों के मात्रक व्युत्पन्न मात्रक कहलाते हैं। तो यहाँ पे जो द्रव्यमान है, मैंने आपको मूल राशियाँ कौन कौन सी बताई, लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, चार बताई। तो द्रव्यमान बताया, तो द्रव्यमान आपका एक मूल राशि है, तो उसका जो मात्रक होगा वो मूल मात्रक होगा। तो इनमें से कौन सा मूल मात्रक है, द्रव्यमान का मात्रक मूल मात्रक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 2, वायु की सापेक्ष आर्द्रता का मापन एवं रिकॉर्ड बनाने वाला उपकरण है। Which instrument is use to measure record To humidity of air. चार ऑप्शन है यहाँ पे देखना, ध्यान से देखना, हाइड्रोमीटर है, हाइग्रोमीटर है, लैक्टो और बैरोमीटर है। तो जो आपका वायु की सापेक्ष आर्द्रता मापना मा, मापा जाता है तो वो मापा जाता है आपका हाइग्रोमीटर से। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। अब जो आपको यहाँ पे चार ऑप्शन दे रहे हैं, यहाँ यहाँ से चार क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो जाएंगे। जो आपका हाइड्रोमीटर होता है इसका यूज़ किस में किया जाता है, तो देखो द्रवों का आपेक्षिक घनत्व मापने के लिए हाइड्रोमीटर का यूज़ होता है। इसके बाद आता है लैक्टोमीटर। तो देखो दूध दूध की शुद्धता मापने के लिए लैक्टोमीटर का यूज़ किया जाता है, या फिर लैक्टोमीटर को दुग्ध घनत्व मापी भी कहा जाता है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अब आता है बैरोमीटर। तो जो आपका बैरोमीटर होता है गाइस, उससे वायुमंडलीय दाब मापते हैं। सुबह जनरल साइंस की वीडियो दी थी, उसमें हमने आपको बताया था बैरोमीटर के बारे में। तो इस क्वेश्चन से चार क्वेश्चन आपके कंप्लीट होते हैं, ये चारों क्वेश्चंस आपको याद रखने हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, निम्न में से कौन भार की इकाई नहीं है, which of the following is not be unit of weight. देखो भार की इकाई पूछी गई है, पौंड, किलोग्राम, ग्राम, डाइन। तो देखो जो भार है उसकी इकाई पौंड है, ठीक है, किलोग्राम भी है और ग्राम भी है। जो आपकी डाइन है ये आपकी भार की इकाई, वेट की इकाई नहीं है। डाइन आपकी क्या है, तो देखो डाइन आपकी जो है ये आपकी बल की इकाई है, और बल की कौन सी इकाई है, सीजीएस पद्धति की यूनिट है आपकी डाइन, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा एमकेएस और एफपीएस और सीजीएस, एमकेएस, एमकेएस, सीजीएस और एफपीएस के बारे में बता देता हूँ। तीन पद्धतियाँ होती हैं, एमकेएस, सीजीएस और एफपीएस। तो देखो एमकेएस में कौन कौन से आती हैं, एम से आप तो होता है आपका मीटर, के से किलोग्राम, एस से सेकेंड, सी से सेंटीमीटर, जी से ग्राम और एस से सेकेंड। एफ पी एस में होता है एफ से फुट और पी से पाउंड और एस से सेकेंड। तो आपका देखो यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछा गया था, कौन भार की इकाई नहीं है। तो देखो पाउंड, पाउंड आपका जो यहाँ पे दिया है ये देखो ये आपकी एफ पी एस पद्धति की इकाई है, ये सी जी एस पद्धति का ग्राम है और एम के एस पद्धति का किलोग्राम है, ठीक है। तो ये तीनों आपकी भार की इकाई हो गई, बचा डाइन, ये आपका भार की इकाई नहीं है। तो, तो क्लियर हो गया होगा, है ना। क्वेश्चन नंबर फोर देखो, क्वेश्चन नंबर फोर है निम्न में से कौन सी वेक्टर राशि है। वेक्टर राशि बताना, which of the following is an example of vector quantity, तापमान, वेग, आयतन या फिर द्रव्यमान। तो इनमें से जो आपकी वेक्टर क्वांटिटी है वो आपकी वेलोसिटी है। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब हो जाएगा, इसको आप डायरेक्ट याद रखेंगे। वेक्टर राशि कौन सी है, वेलोसिटी। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो, क्वेश्चन नंबर फाइव है गाइस, प्रकाश का वेग सबसे पहले किसने मापा था। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और पूछ लिया जाता है। Which of the following calculate the speed of light, पहले सबसे पहले किसने मापा था, तो गैलीलियो, न्यूटन, रोमर, आइंस्टीन। तो गाइस सबसे पहले 1670 ईस्वी में खगोलीय वैज्ञानिक रोमर ने, रोमर ने आपका प्रकाश का वेग सबसे पहले मापा था। ये कभी-कभी नाम चेंज होता है, यहाँ पे ओल रोमर लिख सकता है, ओल रोमर, इनका जो पूरा नाम है वो है ओल रोमर, ठीक है, शॉर्ट में रोमर कहते हैं। तो प्रकाश का वेग सबसे पहले किसने मापा था, रोमर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, डायनमो एक यंत्र है जो क्या करता है। तो डायनमो देखो एक यंत्र है जो आपका मैं सीधा आपको आंसर बता देता हूँ, डायनमो, ठीक है, डायनमो आपका करता है यांत्रिक ऊर्जा को, ठीक है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। डायनमो आपका क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सेवन नंबर, द्रवित चालित, देखो द्रव चालित ब्रेक, द्रव चालित ब्रेक निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर काम करते हैं? Hydraulic brake works on the principle of, तो गाइज इसका जो सही जवाब है वो है आपका पास्कल के नियम पर। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। जो आपकी द्रव चालित ब्रेक हो गई, हाइड्रोलिक जैक हो गया, है ना, ये सब आपकी आ, पास्कल के नियम पर काम करती है। अब मैं आपको थोड़ा सा अगर बताऊं पास्कल का नियम क्या होता है, तो आप में से लगभग सभी को पता होगा कि पास्कल का नियम क्या होता है। किसी स्थिर अवस्था में, ठीक है, कोई भी आपका पॉट ले लो, ठीक है, किसी स्थिर अवस्था में इसमें तरल भरा हुआ है, किसी स्थिर अवस्था में तरल के किसी बिंदु पर आ, लगाया गया दाब, ठीक है, यहाँ पे कोई भी दाब लगाया जा रहा है, ठीक है, लगाया गया दाब का मान सभी दिशाओं में समान होगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ हम वो लगा देते हैं, तो जो दाब यहाँ पे हम लगाएंगे वो सभी दिशाओं में एकदम समान लगेगी। ये होता है आपका पास्कल का नियम, और पास्कल के नियम पर ही द्रव चालित ब्रेक और हाइड्रोलिक जैक वगैरह काम करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट देखो, क्वेश्चन नंबर एट है, जब किसी पदार्थ की पृथ्वी से चंद्रमा, जब किसी पदार्थ को पृथ्वी से आ, चंद्रमा पर ले जाते हैं तो क्या होता है? देखो, when a substance taking from earth to moon then क्या होगा, तो उसका जो, देखो मैं सीधा आपका आंसर बताता हूँ, जब किसी भी पदार्थ को आप पृथ्वी पर ले जाते हैं तो जो उसका भार होता है, ठीक है, भार एवं द्रव्यमान दोनों भार, तो उसका भार बदल जाता है। ये क्वेश्चन आंसर इसका सही हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। तो इसका भार बदल जाता है लेकिन द्रव्यमान उतना ही रहता है। किसी भी पदार्थ को चंद्रमा पर, देखो यहाँ पे चंद्रमा लिखा है आपको कंफ्यूज करने के लिए, याद रखना किसी भी पदार्थ को किसी भी प्लेनेट पर ले जाओ, ना तो कि चंद्रमा की बात हो रही है, आप कहीं भी ले जाओ, किसी भी प्लेनेट पर ले जाओ, जो उसका भार होता है, जो उसका वेट होता है वो बदल जाता है, परंतु जो उसका मास होता है, द्रव्यमान, वो नहीं बदलता है, ठीक है। आपको याद रखना है कोई भी पदार्थ है आप किसी भी प्लेनेट पर ले जा रहे हैं, ठीक है, तो उसका जो भार है, वेट है, वो बदल जाएगा, लेकिन जो उसका मास है, द्रव्यमान है, वो उतना ही रहेगा। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखो, माइक्रोफोन एक उपकरण है, माइक्रोफोन एक उपकरण है जो रूपांतरित करता है। ये क्या रूपांतरित करता है आपको बताना है। ध्वनि सिग्नल को विद्युत सिग्नल में, विद्युत सिग्नल को ध्वनि सिग्नल में, या फिर ध्वनि सिग्नल को प्रकाश, या फिर प्रकाश सिग्नल को ध्वनि सिग्नल में। तो जो आपका गाइज माइक्रोफोन होता है ये क्या करता है, ये आपका ध्वनि सिग्नल को विद्युत सिग्नल में परिवर्तित करता है, रूपांतरित करता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है, ठीक है। माइक्रोफोन मतलब माइक की बात हो रही है, आप किसी से फ़ोन में बात करते हैं तो वो ध्वनि सिग्नल होता है, लेकिन वो विद्युत सिग्नल में बदल के वहाँ तक पहुँचता है। अभी आप मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं तो ये माइक्रोफोन के थ्रू ही तो आप सुन पा रहे हैं ना, तो ये ध्वनि सिग्नल को क्या कर रहा है, विद्युत सिग्नल में परिवर्तित कर रहा है, रूपांतरित कर रहा है। तो समझ गए होंगे माइक्रोफोन क्या करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question number ten. Question number ten आपका फोटान किसकी मूलभूत यूनिट है। तो देखो यार, ये सीधे सीधे क्वेश्चन आपको सीधा सीधा याद रखने। जो आपकी फोटान है वो किसकी यूनिट है, तो आपको याद रखना है प्रकाश की यूनिट, ठीक है। फोटान आपकी लाइट की यूनिट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question number eleven. Question number eleven है रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो गाइस जो आपका रॉकेट होता है ये आपका न्यूटन के तृतीय नियम पर कार्य करता है। रॉकेट का सिद्धांत किस पर कार्य करता है? न्यूटन के तृतीय नियम, कौन सा? ऑप्शन नंबर सी, न्यूटन के थर्ड लॉ पर रॉकेट काम करता है। ठीक है, अब न्यूटन का थर्ड नियम क्या होता है सभी को पता है, क्रिया प्रतिक्रिया नियम होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 112, सॉरी क्वेश्चन नंबर 12 है। क्वेश्चन नंबर 12 है आपका, हर्ज क्या मापने की यूनिट है? जो आपका हर्ज होता है, which quantity is measured in hertz, तो अब जो आपका हर्ज होता है वो आपका तरंगों की आवृत्ति मापते हैं उसे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब हो जाए। आवृत्ति मापने के लिए कौन सा यूनिट होता है? हर्ज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, इस एक जो अश्व शक्ति होती है, one horse power is equal to, एक अश्व शक्ति कितने के बराबर होती है? तो याद रखना बहुत आसान और सिंपल क्वेश्चन है, सात सौ छियालीस वॉट के बराबर। ठीक है, यहाँ पे देखो वॉट की स्पेलिंग थोड़ी सी गलत लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, एक प्रकाशीय फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो जो आपका ऑप्टिकल फाइबर होता है, टॉप फाइव हंड्रेड क्वेश्चन की साइंस की जनरल साइंस के पढ़े थे, तो उसमें एक क्वेश्चन आया था, है ना, प्रकाशीय फाइबर के, मैंने आपको पढ़ाया भी था। तो प्रकाशीय फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये आपका करता है पूर्ण आंतरिक परिवर्तन पर, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के सिद्धांत पर जो आपका ऑप्टिकल फाइबर होता है वो कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? Light year is the unit of, तो जो आपका प्रकाश वर्ष है वो किसकी इकाई है गाइज? वो है आपकी दूरी की। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। पहली वीडियो है तो थोड़े हल्के क्वेश्चंस भी मिलेंगे आपको, जो कि जिससे आपके navy MR के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो न्यूटन के पहले नियम को भी कहते हैं। देखो न्यूटन का जो पहला नियम होता है उसको क्या कहते हैं? तो गाइज न्यूटन का जो पहला नियम होता है तो उसको जड़त्व का नियम भी कहते हैं। Option number law of inertia, जड़त्व का नियम भी कहते हैं। आप में से लगभग सभी को पता होगा न्यूटन के आ, आ, प्रथम नियम क्या होता है। चलो मैं आपको बता देता हूँ। देखो न्यूटन का प्रथम नियम सीधी सीधी भाषा में, कोई भी वस्तु है या तो वो विरामावस्था में रखी हुई है, ठीक है, या फिर वो गतिमान अवस्था में है, तो वो अपनी अवस्था में ही रहती है तब तक जब तक उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए या फिर बाह्य बल कार्य ना करे। ये आपका न्यूटन, न्यूटन का प्रथम नियम होता है और इसे जड़त्व का नियम भी कहते हैं। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, प्रकाशीय वोल्टीय सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा परिवर्तित होती है। देखो आपका जो प्रकाशीय वोल्टीय सेल से आपका जो सौर ऊर्जा होती है वो आपकी विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है। सेवनटीन का ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो एटीन नंबर, सौर ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया का नाम है। देखो सौर ऊर्जा, देखो which type of energy is produce in sun, तो नाभिकीय विखंडन, संलयन या फिर रेडियो सक्रियता, फिर आयनन। तो इसका सही जवाब है नाभिकीय विखंडन, न्यूक्लियर फ्यूजन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो नाइनटीन नंबर है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है गाइस, गुरुत्वाकर्षण नियम की परिभाषा किसने दी? तो गुरुत्वाकर्षण नियम की परिभाषा किसने दी आपको बताना है। तो बहुत आसान क्वेश्चन है, who define law of gravitation, option number A इसका सही जवाब है न्यूटन ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है question number twenty, last question है आज के इस वीडियो का। ट्वेंटी ही रखेंगे, ज़्यादा नहीं रखेंगे। बोलोमीटर का प्रयोग किस, किसे मापने के लिए किया जाता है? Bolometer is use to measurement of, तो गाइज जो आपका बोलोमीटर होता है इसका यूज़ होता है आपका ऊष्मीय विकिरण के मापने के लिए। ठीक है, ऊष्मीय विकिरण को मापने के लिए बोलोमीटर का यूज होता है।
ऑप्शन देखिए, ऑप्शन है आपके आवृत्ति, ताप, वेग, तरंग दैर्ध्य। तो मैंने आपको बताया क्या होता है, बोलोमीटर से क्या मापते हैं, ऊष्मीय विकिरण। तो ऊष्मा विकिरण की बात हो रही है तो तापमान इसका सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। तो गाइज़ ये थे आज की इस वीडियो के 20 क्वेश्चन। हाँ, कुछ हल्के क्वेश्चन भी थे लेकिन सारे इंपॉर्टेंट थे, कोई ना कोई किसी ना किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। जो हल्के क्वेश्चन थे navy MR के लिए इंपॉर्टेंट, जो थोड़े टफ थे navy double S S R airforce X group के लिए इंपॉर्टेंट है। तो सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे और इससे भी टफ क्वेश्चन आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना, ऊपर आई बटन पर चेक कर लेना। अगर आप इस वीडियो को अपलोडिंग टाइम के बाद देख रहे हो, कुछ दिन भी बाद देख रहे हो तो देख लेना। और परीक्षा app पे यार उसकी जो प्रैक्टिस सेट है काफ़ी अच्छे प्रैक्टिस सेट है, तो आप ज़रूर परचेज़ करो, लिंक डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।